That is azygos lobe is a part of. अब Azygous lobe NCERT में कहीं मेंशन नहीं है, मेडिकल टर्म है, लेकिन स्टिल ये यहाँ पर आ गया है तो हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए हमारे पास क्या होता है, मान लीजिए कि ये हमारा, मैं लंग बना रही हूँ, दिस इज आवर लंग, ठीक है। यहाँ से ये आ रही है इसमें ट्रैकिया, और ट्रैकिया ने यहाँ पर ही दे दी है ब्रोंकाई, ठीक। ये ट्रैकिया और ट्रैकिया से निकल गए हैं ये ब्रोंकाई। तो अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर होती है वेन, क्या होती है यहाँ पर एक होती है वेन, इसको आप बोलते हो Azygous vein. क्या बोलते हैं, Azygous vein. अब ये जो Azygous vein है ना टीचर्स, ये जो Azygous vein है, ये Azygous vein को यहाँ से माइग्रेट करके चला जाना चाहिए था, लंग के ऊपर से माइग्रेट करके इसको चला जाना चाहिए था, लेकिन ये यदि Azygous lobe है तो इस वाले केस में ये यहाँ से जाती नहीं है और ये क्या करती है, यहाँ से इसमें अंदर से घुस के निकलाती है। जो एपेक्स वाला पार्ट है, ये क्या है, लंग्स का एपेक्स वाला पार्ट है, इस एपेक्स वाले पार्ट को ये पेनिट्रेट कर देती है। ये इसने यहाँ से इसको पेनिट्रेट कर दिया और ये बाहर निकला, ठीक है। तो जब ये बाहर निकलती है तो यहाँ पे एक छोटा सा लोब क्रिएट हो जाता है। ये वाला जो पार्ट है, इस वाले पार्ट को आप बोल देते हो Azygous lobe, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये वेन जब बाहर निकलती है तो इतना सा हिस्सा एपेक्स वाला पार्ट साइड में ट्रैप होके रह जाता है, तो इसी को आप क्या बोलते हो, Azygous lobe. लेकिन ये नॉर्मली लंग्स के अंदर प्रेजेंट नहीं रहता, ठीक है। यहाँ पे ये वेन है, ये वेन यहाँ पे निकला ही है, इसको हम थोड़ा सा कलर डाल देते हैं तो आपको समझने में इजी रहेगा, ठीक है। तो ये Azygous vein जो है वो एपेक्स को पेनिट्रेट करके निकल के आ गई है, ठीक है। तो इस वाले हिस्से को, ट्रैप्ड हिस्से को, एपेक्स का जो ट्रैप्ड हिस्सा है उसको अलग से हमने छोटा सा लोब बना दिया, Azygous lobe. ये जो Azygous lobe है इसकी वजह से उस पर्सन को ब्रेथलेसनेस हो सकती है, कंडीशन और सीरियस भी हो सकती है। तो ये नॉर्मल कंडीशन नहीं है, लेकिन बस ये है कि दे दिया है तो हम करेंगे। ये कहाँ मिलेगा आपको, लंग के अंदर मिलेगा, ठीक है। तो वन वहाँ यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा, बाकी जो है वो रॉन्ग हो जाएंगे। क्वेश्चन की कैटेगरी दिखने में इजी है लेकिन ये डिफिकल्ट है, ये क्योंकि मेडिकल टर्म है, ये हमें बुक्स के अंदर, हमारी नॉर्मल जो नीट वाली बुक्स है वो उसमें ये नहीं मिलेगा, एनसीईआरटी में भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डीबीपी फिनिश होती है। Thank you so much teachers. Next DPP के साथ हम नेक्स्ट राउंड में मिलते हैं।